Hello everyone, so today we will discuss about time management. Let's start. As name suggest time management, इसका मतलब क्या है कि हम अपने time को कैसे मैनेज करें। ऐसे सबके पास ट्वेंटी फोर आवर्स ही होते हैं, लेकिन आप अपने जितने भी वर्क हैं उन्हें उसमें कंप्लीट कर पाएँ, सेटिस्फाई हो पाएँ, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, timemanagement करता है, अपने time को मैनेज करना होता है। Time is usually major source of stress for managers. कि आज के time पे अगर हम देखें तो जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो वर्कर्स हैं या जो मैनेजर्स हैं, उनके लिए सबसे बड़ा स्ट्रेस का सोर्स क्या है, time. कि उन्हें time नहीं मिलता, मीन्स वो अपने काम में लगे रहते हैं तो उनका काम कंप्लीट भी नहीं होता, उसे अपने काम के लिए भी time नहीं मिलता और अपनी फैमिली के लिए तो वो निकाल ही नहीं पाते। So seventy seven percent people have top goals to spend time with their family and friends. कि अगर हम एनालाइज करें, अगर हम एग्जामाइन करें तो सतहत्तर परसेंट, अगर हमने ये देखा है, रिसर्च में आया है कि सतहत्तर परसेंट ऐसे लोग हैं जो आज के time पे ये चाहते हैं, उनका ये डिज़ायर है कि वो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के लिए time निकाल पाएँ। सो, ये चीज़ क्या है, उनके माइंड में स्ट्रेस क्रिएट करती है, क्योंकि हर कोई अपनी फैमिली के साथ time स्पेंड करना चाहता है, हर कोई अपने फ्रेंड्स के साथ time स्पेंड करना चाहता है, लेकिन जब आपको वो time नहीं निकाल पाते हो, आप काम में ही बिजी रहते हो, तो वो उसको क्या जनरेट करता है, स्ट्रेस को जनरेट करता है। Nowadays people dream to having free time for their family. कि आज के time पे लोग ये चाहते हैं, ये ड्रीम करते हैं कि उन्हें फ्री time मिले, वो अपने किसी काम से किसी दिन उन्हें रिड ऑफ मिले, वो छुटकारा मिले और उनको फ्री time मिले और वो अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ क्या कर सकें, time स्पेंड कर सकें। सो, ये चीज़ें कि जब वो time नहीं निकाल पाते अपनी फैमिली के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए, या फिर जिन भी उनका इंटरेस्ट का जो भी एरिया है जिसमें वो time स्पेंड करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, बहुत से लोग ऐसे हैं कि जिनको पेंटिंग करना पसंद है, लेकिन जो अब वर्किंग कर रहे हैं और वो पेंटिंग नहीं कर पाते, तो ऑब्वियसली वो चाहेंगे कि कभी वो time निकाल पाएँ ताकि वो अपनी इस आर्ट पे भी time दे पाएँ। सो ये सब क्या है, ये सब चीज़ें क्रिएट करती हैं स्ट्रेस को, और इस स्ट्रेस को क्रिएट ना करने के लिए, क्योंकि स्ट्रेस क्या करेगा, ये हमने अपने प्रीवियस वीडियो में भी डिस्कस किया था कि अगर हम स्ट्रेस होता है हमें तो वो हमें फिजिकली एंड मेंटली दोनों तरीके से अफेक्ट करता है, हमारी physical health and mental health दोनों पे अफेक्ट करता है। सो, हमें स्ट्रेस ना हो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, time को अच्छे से मैनेज करना चाहिए। And this make the stress on them, and for reducing the stress we have to time management. कि हमें timemanagement करनी ही पड़ेगी अगर हमें स्ट्रेस को रिड्यूस करना है, which means managing the time properly and reduce stress. कि timemanagement का मतलब क्या है कि जो भी आपका time है और आपके वर्क है उनको प्रॉपरली मैनेज करो ताकि आपको स्ट्रेस ना हो। अप्रोचेज फॉर timemanagement. अब timemanagement की दो मेन अप्रोच होती हैं, effective time management approach and efficient time management approach. हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। So first is Effective time management approach. Effective time management approach क्या है? Effective time management approach includes individual spend time on important not just on urgent matters. कि इसमें क्या बताते हैं कि हमें time को कैसे यूज़ करना चाहिए। effectivetimemanagement जो अप्रोच है, अगर हम इसे यूज़ करेंगे तो हम अपना स्ट्रेस लेवल कम कर देंगे। सो, इसमें पहली चीज़ क्या होता है कि इंडिविजुअल को अर्जेंट मैटर ही नहीं, important मैटर पे भी फोकस करना चाहिए। अब अर्जेंट क्या है, जिनको इमीडिएटली जिनको आपको आंसर करना पड़ेगा वो अर्जेंट है, एंड important यानी कि जो आपके लिए डिजायरफुल रिजल्ट लेके आ सकती है वो important वर्क है। अगर आपके सामने दो वर्क है, एक अर्जेंट है और एक important है, तो ऑब्वियसली आपको पहले अर्जेंट को परफॉर्म करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप सिर्फ अर्जेंट पे फोकस करोगे, important पे फोकस नहीं करोगे, तो आगे जाके वो important वर्क भी क्या बन जाएगा, अर्जेंट बन जाएगा। क्योंकि जब वो important था तब आपने वो किया ही नहीं, आप तब वेट करते रहे, तब आप दूसरे काम पे फोकस कर रहे थे, तो वो अब वो भी किस में ट्रांसलेट हो जाएगा, हमारे अर्जेंट में, जो हमारा स्ट्रेस लेवल बढ़ाते हैं। क्योंकि एक टाइम पे बहुत से अर्जेंट काम हम नहीं कर पाते, एक टाइम पे हम एक या दो ही चीज़ साइमल्टेनियसली कर सकते हैं। People are able to distinguish between important and urgent matter. अब उन्हें कौन सा काम कब परफॉर्म करना है वो तभी तो वो कर पाएंगे जब उन्हें ये पता होगा कि important कौन सा है एंड अर्जेंट कौन सा है। सो, इस अप्रोच में क्या है कि हमें ये देखना होता है कि हमारे important काम कौन से हैं, अर्जेंट कौन से हैं, और हमें उन पे दोनों पे फोकस करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ सिर्फ हम अर्जेंट पे ही फोकस करें। People have a reason not to feel guilty when they say no to someone. कि जब आप किसी को किसी काम के लिए मना करते हो तो आपको ये गिल्टी फील ना हो कि मैंने क्यों मना कर दिया, क्योंकि अगर आप जेन्युइनली लिटरली अगर आप बिजी होगे, अगर आपके पास time नहीं होगा तभी आप गिल्टी फील नहीं करोगे। अगर आपके पास फ्री टाइम था फिर भी आपने अपनी बेनिफिट के लिए, एडवांटेज के लिए किसी को मना किया तो ऑब्वियसली आप गिल्टी फील कर सकते हो। सो, जब आपका effectivetimemanagement हो तो आपका, अगर आप बिजी हो तो आप किसी को मना कर रहे हो तो आपको उसके लिए गिल्टी फील करने की कोई नीड नहीं होती। Expert categorize activity in important act and urgent act. कि जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने कैटेगराइज किया है हमारे वर्क को, हमारी एक्टिविटीज़ को, कि वो important भी हो सकती हैं एंड अर्जेंट भी हो सकती हैं। फॉर फुलफिलनेस ऑफ time, ताकि हमारा time अच्छे से मैनेज हो, अच्छे से फुलफिल हो। Important act are those act which produce desire result. कि ये important एक्ट कौन से होते हैं कि जो अगर हम परफॉर्म करेंगे तो वो हमारे लिए हमारे डिजायरफुल, हमारी विश के अकॉर्डिंग रिजल्ट लेके आएंगे। जैसे आप स्टडी करते हो तो वो क्या है, आपके लिए important है। अगर आप पूरा साल स्टडी कर रहे हो, मीन्स आप क्या चाहते हो कि आप टॉप करो अपनी क्लास में, तो उसके लिए आप क्या करते हो, कंप्लीट ईयर स्टडी करते हो। या फिर आप ये चाहते हो कि आप यू पी एस सी को क्लियर करो, आपकी कोई भी एम, तो उसके लिए आप क्या करोगे, पूरे ईयर स्टडी करोगे। वो आपके लिए क्या होगा, important होगा, क्योंकि वो आपके लिए एंड में रिजल्ट लेके आएगा जो आपकी डिजायर्ड है। लेकिन अर्जेंट क्या होगा, जैसे ही एग्जाम्स आए आप बुक उठा के बैठ गए, सो क्या है अर्जेंट कि अब आपके पास कोई और ऑप्शन है ही नहीं, आपको पढ़ना ही पड़ेगा। सो आपको ये देखना पड़ेगा कि काम अर्जेंट है या important है।
Act can be important and urgent, important but not urgent and urgent but important. कि एक्ट किस किस टाइप के हो सकते हैं काम। ऐसा भी हो सकता है कि एक important है लेकिन वो अर्जेंट नहीं है, अर्जेंट भी है और important भी नहीं है, और ना ही वो अर्जेंट है और ना ही वो important है। फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल किसी ऑर्गेनाइजेशन में हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके बीच में कन्फ्लिक्ट है, क्राइसिस है, तो उन्हें सोल्व करना important भी है और अर्जेंट भी है। सो, ये कौन सा वर्क हुआ हमारा, important एंड अर्जेंट बोथ। यानी कि जो हमारे मैनेजर्स हैं या फिर एम्प्लॉयज़ के बीच में क्राइसिस हैं, कन्फ्लिक्ट है, उसे सोल्व करना अर्जेंट एंड important बोथ है। लेकिन अब अगर आपका फ़ोन बज रहा है तो वो क्या है आपके लिए अर्जेंट है पर important है या नहीं ये पक्का नहीं है। अगर आपका important होगा तो आपको ये पता होगा कि important कॉल है, उसी टाइम वो आना था। अदरवाइज जो नॉर्मल आपके बातों के लिए फ़ोन करते हैं, आपके फ्रेंड्स के कॉल आ जाते हैं, तो वो क्या है important नहीं होते लेकिन अर्जेंट होते हैं, क्योंकि वो एक बार रिंग करके रह जाएगा। और फिर क्या रह गए हमारे important बट not urgent, कि जो भी आप वर्क करते हो, जैसे स्टडी ही आप लेके चलो कि आपको पूरे ईयर आप पढ़ते हो कि आप है आपके लिए important है, अर्जेंट नहीं है। सो, हमें किस चीज़ पे फोकस करना है, important वर्क्स पे, क्योंकि अगर हम important वर्क नहीं करेंगे तो क्या होगा कि आगे जाके हमारे important वर्क भी अर्जेंट बन जाएंगे और हमें सारे इकट्ठा बर्डन आ जाएगा। That required solution as soon as possible. An employee have to focus on important and non-urgent work. कि जितने भी टाइप के वर्क होते हैं, चाहे फर्स्ट था important and urgent, second important but not urgent and third urgent but not important. So हमें फोकस करना चाहिए सेकंड पे, वो क्या है important but not urgent, because अगर हम important पे फोकस कर लेंगे तो वो कभी अर्जेंट बनेंगे ही नहीं और हमेशा हम important में ही चलते रहेंगे, हमारे हम अपने important वर्क करते रहेंगे, अर्जेंट बहुत कम वर्क आएंगे। सो, उससे हम अपना timemanagement अच्छे से कर सकेंगे, हमारा बर्डन रिड्यूस हो जाएगा। सेकेंड है एफिशिएंट timemanagement approach. अब एफिशिएंट timemanagement approach क्या है? It is important to accomplish more by reducing wastage time. कि हम अपना वेस्टेज टाइम के जो हम time वेस्ट कर देते हैं, चाहे वो बीच में किसी चीज़ का वेट करने के लिए हो या कुछ सोशल मीडिया पे जाके कुछ करने में हो, सो उसको रिड्यूस करके हम अच्छे से यूज़ करें हमारे टाइम को, उसे क्या बोलते हैं हम efficient time management approach. There are various technique for efficient time management. कि अगर एफिशिएंट timemanagement हमें करना है तो उसके लिए हमें इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करना चाहिए, इन टेक्निक को यूज़ करना चाहिए। फर्स्ट है रीड सेलेक्टिवली, कि मान लो आपको हैबिट है कि आप सुबह उठ के न्यूज़ देखते हो, न्यूज़ पढ़ते हो, न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हो, तो आप सेलेक्टिवली देख लो कि आप एक कितनी न्यूज़ आपको आपके इंटरेस्ट की हैं, जो आपके काम आने वाली है। ऐसा नहीं है कि आप हर न्यूज़ को बहुत डीपली पढ़ रहे हो। रीड सेलेक्टिवली यानी कि जो आपके इंटरेस्ट का एरिया है, जो important न्यूज़ है, उनको सेलेक्टिवली आप पढ़ो। Make a list of things to accomplish today. आप एक लिस्ट बना लो कि आज आपको कौन कौन से काम करने हैं। इससे क्या होगा कि आप भूलोगे नहीं, ये सोचने में रह, नहीं रह जाओगे कि एक टाइम एक काम मैं भूल गई, उसका स्ट्रेस अलग हो जाता है। सो, आपको एक लिस्ट बना लेनी चाहिए कि आज कौन कौन से काम हमें परफॉर्म करने हैं।
Have a place for everything and keep everything on its place, कि हर चीज़ का एक प्लेस होना चाहिए कि वो चीज़ वहाँ रखी है। फॉर एग्जांपल आपकी कौन सी बुक कहाँ रखी है, आपकी वॉच कहाँ रखी है, आपके पेन कहाँ रखी है, स्टेशनरी कहाँ रखी है। सो, जिस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी आप उसको वहाँ से ले सकोगे, लेकिन अगर उसका कोई प्लेस ही नहीं है तो आप उसको ढूंढने में टाइम वेस्ट कर दोगे। तो हर चीज़ की एक प्लेस होनी चाहिए और वो वहीं पर रखी होनी चाहिए। प्रायोरिटाइज your work और टास्क, कि आपका जो भी टास्क है, जो भी वर्क आपको परफॉर्म करने हैं, आपने लिस्ट बना ली, उसके बाद उसको प्रायोरिटी दो कि सबसे important कौन सा है ये करेंगे, फिर सेकंड पे कौन सा, ताकि अगर कुछ रह जाता है आज हम नहीं कर पाए तो जो बचे हैं वो उतने important नहीं थे, हमारे प्रायोरिटी वाले important वाले वर्क हमने कंप्लीट कर दिए हों। डिवाइड अप लार्ज प्रोजेक्ट, कि कुछ लार्ज प्रोजेक्ट हैं, बड़े बड़े काम हैं, उनको क्या कर दो, हम डिवाइड कर दें। स्मॉल विन स्ट्रेटजी लेके चलें कि उनको डिवाइड कर दिया, जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, आपका एक हंड्रेड अगर टारगेट है तो अगर उसे ट्वेंटी फाइव में आप डिवाइड करते हो तो वो स्मॉल विन टारगेट हो जाएगा कि पहले आपको ट्वेंटी फाइव अचीव करने हैं, then next twenty five, next twenty five and next twenty five. So उससे क्या होगा, आपका काम जल्दी होगा। Do one important thing at a time but several small things simultaneously, कि एक important थिंग है जिसमें आप मिस्टेक अफोर्ड नहीं कर सकते, उसे एक टाइम पे उसी चीज़ पे ध्यान दो, उसी चीज़ पे फोकस करो, लेकिन कोई छोटे मोटे काम है, स्मॉल थिंग्स हैं, उसको आप साइमल्टेनियसली इकट्ठी दो तीन चीज़ें कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको कॉल अटेंड करना है, घर से आ रहा है, तो आप कॉल अटेंड करते करते भी कोई काम कर सकते हो। Save your best time for important matters, कि अपना बेस्ट टाइम जहाँ पे आप अपना माइंड कम्प्लीटली यूज़ कर सकते हो, कंसंट्रेट कर सकते हो, उसके बेस्ट मैटर के लिए वो रखो। यानी कि जो मोस्ट important हो, जो बहुत ही केयरफुली करना हो, उसके लिए आपको अपना बेस्ट टाइम सेव करके रखना चाहिए। Keep track of your time, कि जो आपने ऐसे लिस्ट बनाई थी उसमें आपने लिखा था कि भाई इतने घंटे में मैं ये काम करना चाहता हूँ, इतने घंटे में मैं वो वाला काम कंप्लीट करना चाहता हूँ, तो हमेशा अपने टाइम के साथ ट्रैक में रहो, ये देखते रहो कि आप अगर लेट भी चल रहे हो तो कितनी मिनट लेट चल रहे हो और उसे कैसे ओवरकम कर सकते हो, या फिर अगर आप जल्दी चल रहे हो तो आप थोड़ा स्लो कर सकते हो, या फिर आपको फ्री टाइम कब मिलेगा ये आपको पता चल जाएगा। सो आप अपने टाइम को देखते रहो कि आप कैसे चल रहे हो। Then set deadlines, कि ऑब्वियसली आपको डेडलाइन सेट करनी चाहिए कि आज छः बजे तक मुझे ये काम करना है या फिर आज चार बजे तक मुझे ये काम करना है। Because जो डेडलाइंस होती है ना वो आपके आपको एनकरेज करती हैं, आपके अंदर थोड़ी पावर लाती हैं कि हाँ आपको वो कंप्लीट करना ही होगा, ये स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ डालती हैं। सो आपको हमेशा डेडलाइन सेट करके चलना चाहिए कि मुझे आज इतने बजे तक ये काम करना है। Don't worry about anything, कि जब आप कोई काम परफॉर्म कर रहे हो तो किसी भी चीज़ के बारे में कोई चिंता ना करो कि आप जब कोई भी फॉर एग्जांपल आप अपना एम्प्लॉय हो तो आप कोई वर्किंग कर रहे हो तो उसके टाइम आप घर में कोई प्रॉब्लम है उसके बारे में सोच रहे हो, या फिर आपका किसी के साथ झगड़ा हो गया उसके बारे में सोच रहे हो, तो वो आपको क्या करेगा, डिस्ट्रैक्ट करेगा, आप अपने वर्क पे अच्छे से फोकस नहीं कर पाओगे। सो आपको हमेशा ट्राई करना चाहिए कि जब भी आप कोई काम परफॉर्म कर रहे हो तो आप किसी भी चीज़ के बारे में ना सोचो जो आपको डिस्ट्रैक्ट कर सके।
For example कि आप अगर पढ़ रहे हो और आप किसी और चीज़ के बारे में सोचने लग जाते हो, चाहे वो कुछ भी हो, आपका किसी के साथ झगड़ा हुआ है या फिर कोई और बात हुई है, तो अगर उस चीज़ के बाद सोचने के बाद आप अपनी पढ़ाई पे कंसंट्रेट नहीं कर पाते या फिर आपको वो चीज़ें याद नहीं होती हैं, आप ट्राई करते हो फिर भी आप लर्न नहीं कर पाते। तो जब भी आप कोई काम परफॉर्म कर रहे हो, चाहे वो important हो या फिर उतना important ना हो, आपको किसी भी चीज़ के बारे में वरी होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितना आपका माइंड रिलैक्स होगा, जितना आपका माइंड फ्री होगा, उतने ही बेटर वे से आप काम को परफॉर्म कर पाओगे। So I hope you are clear with this topic of time management. If you have any doubt, please mention in comment section. I will make a short video on that, and keep supporting. Don't forget to like, subscribe and share.